हेलो welcome, मैं हूं तौसीफ़ और आप देख रहे हैं बिलीव फॉर you. आज के इस tutorial में हम बात करेंगे बैकग्राउंड से रिलेटेड वीडियोस के बैकग्राउंड एंड फोटोज़ के बैकग्राउंड से रिलेटेड कि कैसे आप उसे रिमूव कर सकते हैं, स्पेशली आप अपने वीडियोस के बैकग्राउंड को। आपने बहुत सारी मूवीज़ देखी होगी, स्पेशली हॉलीवुड की मूवीज़, जिसमें बहुत सारे ऐसे इफेक्ट होते हैं जो हम लोग सोच भी नहीं सकते कि ये कैसे शूट किया गया होगा या फिर कैसे ये इफेक्ट डाला गया होगा। तो एक्चुअली ये जितने सारे इफ़ेक्ट्स होते हैं, नॉर्मली जितने भी एनिमेशंस होते हैं, कोई स्पेस में या फिर कोई समंदर के अंदर नहीं शूट किया जाता। सारे के सारी सारी आ, सारी फिल्म जो है वो एक स्टूडियो के अंदर ही शूट होती है और वो सारे इफ़ेक्ट बाहर से डाले जाते हैं सॉफ्टवेयर के ज़रिए या video editing software के ज़रिए। तो आज हम बात करेंगे कि कैसे आप अपने वीडियोस के बैकग्राउंड को आप रिमूव कर सकते हैं। जैसे कि अगर यहाँ पे देखें कुछ फ़ोटोज़, यहाँ देखें, ये काफ़ी फेमस मूवी है एवेंजर्स, उसके दो कैरेक्टर हैं। ये एक्चुअली है स्टूडियो का सीन, ठीक है। यहाँ पे ब्रिज है और यहाँ पे green screen यूज़ किया गया है। एक्चुअली यही सबसे बड़ा फीचर है कि किसी भी वीडियोस के अगर video के बैकग्राउंड को अगर रिमूव करना हो, उसकी जगह कुछ और यूज़ करना हो, सबसे पहले ये ज़रूरी है कि वो video शूट किया गया हो green screen के साथ, तभी हम green screen को रिमूव कर पाएंगे और उसकी जगह कोई दूसरी video इंपोर्ट कर पाएंगे और उसे मर्ज कर पाएंगे। तो हम आज देखेंगे कि कैसे, जैसे अगर हम लोग टीवीज़ देखते हैं तो वहाँ पे भी अगर देखें तो स्टूडियो का सीन अगर हम देखते हैं तो वहाँ पे काफ़ी सारे एनिमेशन बैकग्राउंड में चल रहे होते हैं, जबकि ऐसा नहीं होता है, स्टूडियो में ऐसा नहीं होता है। वो बाद में सॉफ्टवेयर के ज़रिए, मूवी मेकिंग के ज़रिए वो सारे इफ़ेक्ट्स डाले जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर देखें हम, ये टीवी है, ठीक है। सिंपली इसके बैकग्राउंड को हम लोग रिमूव करके यहाँ पे कोई एनिमेशन पुट कर सकते हैं, जैसे हेलीकॉप्टर है, ठीक है। तो ये green screen के साथ इसको ये किया गया है, इस वजह से ये क्या होगा, easily green screen रिमूव हो जाएगा और बैकग्राउंड में हम जो चाहें वो इफ़ेक्ट्स यहाँ पे डाल सकते हैं। जैसे ये सिंपली ये एनिमेशन है, काफ़ी फेमस एंड इंटरटेनिंग मूवी थी, ठीक है, उसका ये एक एनिमेशन है, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं कि इस चीज़ को कैसे करेंगे। सबसे पहले आप ओपन कीजिए अपना साइबरलिंक पावर डायरेक्टर, ठीक है। आपके पास हो सकता है लोएस्ट वर्जन हो या हाईएस्ट वर्जन हो, सब में ये फीचर अवेलेबल होते हैं। एक्चुअली सारे video editing software में ये फीचर अवेलेबल होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। जिस फीचर के ज़रिए हम लोग इसे रिमूव करते हैं उस फीचर का नाम होता है chroma key. तो एक्चुअली ज़रूरी है chroma key के लिए कि किसी एक कलर का बैकग्राउंड हो। नॉर्मली green screen यूज़ किया जाता है क्योंकि green कलर जो होता है वो काफ़ी अच्छा होता है।
आप किसी भी सॉफ्टवेयर में इस फीचर्स को आप ढूंढ सकते हैं। इसका नाम होता है chroma key. तो सबसे पहले हम अपने सारे फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ को साइबरलिंक पावर डायरेक्टर ट्वेल्व में इंपोर्ट करते हैं। अगर आपको जानना है साइबरलिंक पावर डायरेक्टर ट्वेल्व से रिलेटेड और, तो आप हमारे चैनल्स पर विजिट करके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। साइबरलिंक पावर डायरेक्टर से रिलेटेड और भी tutorials हैं, बेसिक एंड बहुत सारे tutorials हैं। सबसे पहले हम ये देखें कि जैसे ये video है हमारा, अगर इसे हम प्ले करके देखें तो ये कुछ इस तरीके का एनिमेशन है। मैं चाहता हूँ ये हमारा बैकग्राउंड हो, ये जो इमेज है, एंड ये हमारा एनिमेशन इसी बैकग्राउंड के ऊपर हो, मर्ज साथ में किया हुआ। फोटोज़ को हम अरेंज कर लेते हैं, ठीक है। अब देखिए ये बैकग्राउंड है हमारा और ये हमारा एनिमेशन है, ठीक है। तो सिंपली हम लोग एनिमेशन पे जाएंगे, एनिमेशन को मॉडिफाई करेंगे। यहाँ पे देखिए आप मॉडिफाई ऑप्शन है, मॉडिफाई। अब यहाँ पे देखिए सबसे फर्स्ट ऑप्शन होगा आपका प्रॉपर्टीज़ में chroma key, ठीक है, chroma key enable chroma key and यहाँ पे सैम्पल इनेबल किया एंड ये सिलेक्शन टूल है, ठीक है। सिलेक्शन टूल लेकर के यहाँ से जिस कलर को हमें रिमूव करना है उस कलर को हमने सिलेक्ट कर लिया। अब यहाँ से देखिए उसके अपटॉरेंस और भी बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, उसे इंक्रीज डिक्रीज करके अपने वीडियोस जो आपका जो एनिमेशन है जिसमें बैकग्राउंड आपने यूज़ किया है ब्लू या green जो भी हो, उसे आप इम्प्रूव कर सकते हैं। तो मैं सिंपली आज कुछ नहीं करूँगा, then save कीजिए। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो green screen था वो रिमूव हो गया। अब हमारा इफेक्ट कैसा होगा अगर हम इसे प्ले करके देखें, ये वीडियोस ऐसा लग रहा है कि जैसे ये इसी बैकग्राउंड पे ये शूट किया गया हो, ठीक है, जबकि ऐसा नहीं है, ठीक है। उसी तरीके से अगर आप देखें तो अगर स्टूडियो की बात करें तो स्टूडियो में कैसे होता है, अगर सिंपली इसे हम नेक्स्ट ट्रैक पे डाल दें और और ये टीवी को हम यहाँ इंपोर्ट कर दें, ठीक है, टीवी यहाँ इंपोर्ट कर दिया। अब उसे अपने अकॉर्डिंग रिसाइज कर लीजिए, ठीक है, ठीक है, ये रिसाइज कर लिया। उसके बाद आपका जो एनिमेशन है उसमें जाइए आप मॉडिफाई में अगेन, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि जैसे ये है, इसको अगर हम यहाँ डाल दें अपने टीवी के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये कैसा इफेक्ट होगा। अब अगर इसे हम प्ले करके देखें, ठीक है, तो ये ऐसा लग रहा है कि जैसे टीवी के अंदर ये चीज़ हो रहा है। तो इसी तरीके का इफेक्ट स्टूडियो में यूज़ किया जाता है। आप चाहें तो जैसा चाहें वैसा बैकग्राउंड डाल सकते हैं। अब अगर हम टीवी को रिमूव करके उसकी जगह हेलीकॉप्टर डाल दें, इसको यहाँ से ड्रैग करके टाइमलाइन में इंपोर्ट कर दिया, अपने अकॉर्डिंग रिसाइज कर लिया एंड then modify में जा करके उसके green screen को रिमूव कर देना है। अब देखिए यहाँ पे ये कैसा इफेक्ट आ गया कि जैसे लग रहा हो कि जो हमारा हेलीकॉप्टर है वो उसी बैकग्राउंड पे शूट किया गया है, ठीक है, जैसे कि हमने कैप्चर किया हो, है ना। और ये जो एनिमेशन है वो भी बैकग्राउंड पे, तो एक्चुअली सब में क्या था कि green screen यूज़ किया गया था, तो इसलिए easily रिमूव हो गया है। अगर आप भी चाहते हैं अपने वीडियोस के बैकग्राउंड को रिमूव करना और उसकी जगह कुछ नया इंपोर्ट करना, तो मैं आपको कहूँगा कि आप भी शूट कीजिए green बैकग्राउंड के साथ और उसे रिमूव करके उसकी जगह कोई भी एनिमेशन आप लगा सकते हैं। जब आपका फाइनल editing हो जाए तो आप प्रोड्यूस कर सकते हैं। I think ये video आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा होगा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड uh, इसी तरीके से आप और भी इंटरेस्टिंग अपडेट्स चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप मेरे चैनल्स को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको किसी तरह का क्वेश्चन है, डाउट है, तो आप हमें लिख सकते हैं हमारे ईमेल आईडी पे, जो कि है Billy for you at the rate Yahoo dot com. Thank you.